तो मूवी के शुरुआत में हमें कपल को देखते हैं जो कि अपने कार से कहीं जा रहे थे इनका नाम था जेना और जैमी इन दोनों की इंगेजमेंट हो चुकी थी और ये एक दूसरे से बहुत ज्यादा खुश थे लेकिन अचानक इनकी कार का एक्सिडेंट हो जाता है जिस में बस जेना ही जिन्दा बची थी और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है और फिर अगले सीन में हम ये देखते हैं कि जेना को उसके फ्रेंड रेनी कहीं पर ले जा रही थी क्योंकि जेना अक्सर उदास रहती थी और वो कहीं पर भी आती जाती नहीं थी रेनी जेना को अपन एंकल वेट के केबिन हाउस पर पहुच जाते हैं जहांपर वेड सभी का अलकोहल से वेलकम करता है लेकिन जेना अलकोहल नहीं लेती और फिर सभी अपने बैकपेक खाली करते हैं फिर हम यह देखते हैं कि जेना कुछ टेबलेट्स ले रही थी जो कि डिप्रेशन की टेबले को अंदर यंदर पसंद करता था लेकिन जेना की कंडिशन ठीक नई थी और वो अभी भी जेमी के सदमे से नहीं निकली थी डिनर खत्म करने के बाद में जेना वेट के डोगी बाउ के साथ में बाहर खिलने जाती है जहांपर वो यह देखती है कि रेनी का बॉइफ्रेंड माइकल यहां पर ड्रक्स ले रहा है लेकिन वो इसे इग्नॉर कर देती है जिसके बार में वेड़ वहाँ पर आकर सभी को ये बताता है कि पासी में एक पार्टी होने वाली है जिसके इन्विटेशन कार्ड उसने अरेंज कर दिये है और इन्विटेशन के बिना वहाँ पर किसी को भी नहीं आने दिया जाएगा क्योंकि ये एक प्राइवेट पार्टी है वेड़ भी उस पार्टी में मुझूद रहेगा लेकिन उसे वहाँ पर फायर वर्क जलाने का काम मिला था इसलिए वो पार्टी के अंदर नहीं आ पाएगा सभी यहाँ पर वेकेशन मनाने और इंजोई करने के लिए आये थे लेकिन जेना को यहाँ पर मज़ा नहीं आ रहा था वो पार्टी में भी नहीं जाना चाहती थी जिसके बार में वेड पार्टी के लिए निकल चुका था और यहां पर सभी पार्टी में जाने से पहले ये डिसाइट करते हैं कि क्यों ना वेट के दुआरा बनाये हुए सोना बात यानि की स्टीम बात को इंजोई किया जाए चारों लोग स्टीम बात लेने के लिए एक रूम में गए थे जिसे वेड ने बनाया था पुरा लकड़ी से स्टीम रूम के अंदर गर्मी के लिए पत्थर रखे हुए थे जो कि बाहर से आ रही गेस से गर्म होते थे और यहीं से पूरी स्टीम आती थी जेना अपने कमरे में थी और वो अभी भी अपने फ्यांसे को याद कर रही थी जिसके बार में वो चेंज करके स्टीम लेने के लिए आ चुकी थी लेकिन उसे सब के सामने ऐसे आने में अनकंवर्टेबल फिल हो रहा था जेना को स्टीम लेने आने में डर भी लग रहा था और वो अपने साथ कुछ पानी की बोटर लाई थी ताकि उसे यहाँ पर पानी की कमी महसूस नहो अब चारो इस टीम रूम में थे और यह रूम धीरे-धीरे गर्म हो रहा था जिसके बार में यान यहाँ की इस टीम को बढ़ा देता है और गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि उन सभी की बोटी इतनी जादा गर्मी को सहन नहीं कर पा रही थी जीसे ठंडा करने के लिए ये सबी लोग पासी की एक लेक में डूपकी लगा कर आते हैं और अपनी बॉडी को ठंडा करते हैं लेक से निकलने के बार में सबी वापस रूम में जाते हैं लेकिन माइकल अंदर जाने से पहले बहुत ज़्यादा मातरा में अलकोहल ले लेता है और इतनी ज़्यादा अलकोहल पी लेता है कि उससे ठीक से चलते भी नहीं बन रही थी फिर हमें देखते हैं कि सभी लोग steam बात को enjoy कर रहे थे वो बार बार steam room से निकल कर lake में जाते थे और lake से वापिस अपनी body का temperature कंट्रोल करने के लिए वापस से steam room में आते थे और फिर ऐसा कई बार होता है फिर जब सभी वापस आ चुके थे तो माइकल अपनी girlfriend रेनी से कहता है कि मौका बिल्कुल सही है जेना और इयान को यही पर रहने दे और वो उसके साथ में उपर जाकर मोज मस्ती करें लेकिन रेनी माइकल के साथ नहीं जाती क्योंकि माइकल ने बहुत ज़्यादा मात्रा में शराप पी रखी थी का दर्वाजा अब नहीं खुलता वे कई पर दर्वाजा खोलने की कोशिश करते हैं लेकिन दर्वाजा अब लॉक हो चुका था और इस रूम में अब जेना इयान और रेनी बंद हो गए थे जो कि धीरे धीरे स्टीम के कारण गर्म हो रहा था सबी को लगता है कि ये माइकल की शरारत है और वो आवाज लगाते हैं लेकिन उनकी आवाज कोई नहीं सुनता इयान को ये पता था कि दर्वाजा के बाहर कोई भी लॉक नहीं है मतलब कि नहीं गर्मी से लकड़ी का दर्वाजा फूल के फज गया है और लॉक तो हो ही नहीं सकता और फिर अगर दर्वाजा नहीं खुला तो अंदर की रूम की गर्मी बढ़ती जाएगी और जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी उनके अंदर का पसीना सुखता जाएगा अगर समय रहते दर्वाजा नहीं खुलता तो ये सब यही पर मर भी सकते हैं क्योंकि पसीना नहीं होगा तो उनकी body खुद को ठंडा नहीं कर पाएगी और धिरे धिर सब ब्योश होने लगेंगे जिसके बाद वे मर भी सकते हैं यान कि ये सब बाते सुनने के बाद में जेना बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि वो मरना नहीं चाती थी और वो बहुत ज़्यादा डेरी हुई भी थी सब ये देखते हैं कि यहाँ पर टेंपरेचर मेजर करने वाला डिवाइस लगा है लेकिन उसका कंट्रोलर अंदर नहीं बलकि बहार की साइड है और ये सबी बस टेंपरेचर को देख सकते हैं उसे कम या फिर बढ़ा नहीं सकते हैं जिसके कुछ देर के बाद में यहाँ पर एक और प्रोबलम सामने आती है रूम में धीरे-धीरे ऑक्सिजन भी कम हो रही थी और फिर यान हीटर से गर्म पत्तर निकालता है और उसे पानी में डालकर उसे फेले ठंडा करता है जिसके बाद में वो उस पत्तर से डोर में बने हुए शीशे की एक विंडो को तोड़ने की कोशिश करता है लेकिन वो विंडो नहीं तूटती और उस पत्तर से यान का हाथ इंजर हो जाता है अपने हाथ में चोट लगने के बाद भी यान नहीं रुकता और वो जैसे तेसे उस छोटे से शीशे को तोड़ने में कामियाब हो जाता है जिसके बाद में सभी को थोड़ी आक्सजेन मिलती है उस छोटी से विंडो से सभी मैकल को आवज लगा रहे थे लेकिन उनकी आवज को सुनने वाला यहां पर कोई भी नहीं था और यहां पर यह तीनों फस चुके थे यह तीनों यहां पर थोड़ा-थोड़ा करके पानी पी रहे थे जो की जेना लाई थी ताकि उनकी बॉडी का पानी नहीं सुके लेकिन ये बोटल जादा देर तक नहीं चलने वाली थी जिसके बाद में हम ये देखते हैं कि यान पत्थर को टॉवल में लपेट कर रूम का दर्वाजा खोलने की कोशिश करता है लेकिन उसे ये पता लगता है कि दर्वाजे पर कोई भारी भरकम चीज रखी हुई है जिससे की दर्वाजा नहीं खुल रहा था अब धीरे धीरे टेमपरेचर बढ़ रहा था और इनकी स्कीन अब जलने लगी थी सभी को ये लग रहा था कि माइकल पार्टी में चला गया है और उसका वेट करना बेकार है क्योंकि वो पार्टी से सुबर तक वापस नहीं आने वाला था फिर इयान के दिमाग में एक आइडिया आता है कि क्यों न यहांके इलेक्टिक बल्ब में शौट सर्कीट कर दिया जाए जिससे की बिजली चली जाएगी और हीटर बंद हो जाएगा लेकिन इयान ये भूल जाता है कि वो पूरा पसीने में भीगा हुआ था और सर्कीट को उड़ाने के चक्कर में इयान को भी एक बड़ा सा बिजली का जटका लग जाता है जिसके कारण इयान अब बेसुत पड़ा हुआ था फिर सड़नली वेट का डॉक बू उन सबी की आवाजे बहार से सुन लेता है जिसके पीछे ड्रंक माइकल वहाँ पर आ जाता है रूम के अंदर सबी को ये पता लग जाता है कि माइकल बहार है और वे मदद के लिए जोड़ जोड़ से चिलाते हैं लेकिन बहार फायर वर्क चल रहा था जिससे की उन सबी की आवाज माइकल तक नहीं पोच पाती और माइकल पहले से ड्रंक था और वो बू को लेकर माँ से चला जाता है वेड माइकल से पूछता है कि बाकी के सबी लोग कहां पर है जिसके जवाब में माइकल उस से कहता है कि वो शायद उसे चोड़कर पार्टी में चले गए है जिसके बार में माइकल वेड के साथ में निकल जाता है ड्रिंक करने के लिए इधर इस टीम रूम में सभी लोग गर्मी से परेशान हो रहे थे और पानी भी अब खतम हो चुका था इन सभी का दिमाग इनका कंट्रोल में नहीं था क्योंकि ये बस बाहर निकलना चाते थे और ये इतनी ज़ादा गर्मी को सहिन नहीं कर पा रहे थे जेना पत्तर से दर्वाजे को तोड़ने में लग जाती है और जब रेनी उसे रोकने के लिए आती है तो वो उसे ही पत्तर से मार देती है जिसकी वज़े से उसके सीर पर बहुत ज़्यादा गेरी चोट आती है रेनी सांस तो ले रही थी लेकिन वो बेवशो जुकी थी इन का भी अब खुद पर कंट्रोल नहीं था वो पागलो जिसे बिहेव कर रहा था क्योंकि उसकी बोडी का पानी कंटिनियूस उड़ रहा था जिसके बार में इन सड़नल उठता है और गर्म हीटर को पकड़ कर उसे तोड़ने की कुशिश करता है और इसी के दोरान वहाँ पर एक बहुत जोर का ब्लास्ट होता है जिससे की इन की बोडी पूरी जल जाती है और वो वही पर मर जाता है रेनी भी धीरे-धीरे अपनी सांसे खो रही थी और उसे अक्सिजन दिलाने के लिए जेना उसे टौविल से उठा कर दर्वाजे के होल पर खड़ा करती है ताकि वो दर्वाजे के होल से ठीक से सांस ले सके यान उस हीटर को तोड़ चुका था लेकिन उसमें एक पाइप के जरीए गेस बाहर निकल रही थी जिससे की वो रूम गर्म हो रहा था जेना उस हीटर से गर्म पत्थर को अपने हाथों से निकाल देती है जिससे की उसके हाथ जल जाते हैं और फिर वो तूरंत उस पाइप को ब्लॉक कर देती है ताकि रूम और गर्म ना हो जिसके बार में जेना रेनी के साथ में जिसे तेसे ऑक्सिजन लेने की कोशिश करती है और फिर यही पर खुलता है एक एसा राज जिससे की इनकी ये हालत हुई थी माइकल और रेनी के बीच जब जगड़ा हो रहा था तो माइकल बहुत ज़्यादा ड्रंक था माइकल स्टीम रूम से जाते वक्त एक छोटी से लेडर को एसे ही पटक कर चला गया था और बस इसी लेडर ने रूम के दर्वाजे को पूरी तरसे ब्लॉक कर दिया था और फिर अंदर फसेवे लोगों का गर्मी से बहुत ज़्यादा बुरा हाल हुआ मूवी के लास्ट सीन में हम ये देखते हैं कि रेनी और जेना दोनों बच गए हैं लेकिन यान नहीं बच पाता एम्बुलेंस इन सभी लोगों को होस्पिटल ले जा रही थी और मैकल बस अपनी लापरवाई पर आसु बहा रहा था दोस्तों मूवी में हुआ ये कि मैकल जब डरंक था तो वो अपने सभी फ्रेंड्स को अंजाने में सोना रूम में बंद करकर चला गया जिसका उसे खुद भी पता नहीं था जब मैकल को होश आया तो उसे लगा कि सभी लोग उसे छोड़कर पार्टी के लिए निकल गए होंगे और उसने उस रूम को एक बार चेक करने की भी कोशिश नहीं की रेनी और जेना तो जशे टेसे बच जाती है लेकिन इया नहीं बच पाता तो दोस्तों केसी लगी आपको इस मूवी की स्टोरी कमेंट में ज़रूर बताईएगा क्योंकि ये एक रियल इंसिडेंट पर बेस्ट है वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रू कर लीजेगा